हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी 10.5 को पढ़ते हैं। Take a wide plastic bottle, remove the bottom, get a Y shaped glass और प्लास्टिक ट्यूब। इसमें क्या कहा जा रहा है, प्लास्टिक की चौड़े मुंह वाली एक बोतल लीजिए और उसमें उसके जो पे, उसका जो बॉटम है, पेंदी है, उसको काट कर अलग कर दीजिए और उसको वाई शेप के एक कांच या किसी प्लास्टिक पतली पाइप को लीजिए, ठीक है, कांच या प्लास्टिक पतली पाइप को लीजिए। Make a lot make a hole in the lid so that the tube may pass through it to the forked end of the tube fix to deflated balloons. इसमें क्या कहा जा रहा है, इसको आप ध्यान से सुनिए। इसके बाद आप क्या करेंगे, आप एक कोई पतली सी वो पाइप लेंगे, या प्लास्टिक की हो या कांच की हो, तो इसके बाद बोतल के ढक्कन में एक ऐसा होल करेंगे, छेद करेंगे, जिससे वह नली उसमें आसा, आसानी से चली जाए और निकल जाए, ठीक है। ये कहा जा रहा है। Introduced the tube into the bottle as shown in figure 10.6 से सॉरी 10.7। आप इस एक्टिविटी के फिगर को आप देख सकते हैं फिगर 10.7 में। ओके, यहाँ पे 10.7 का फिगर हम आपको दिखाते हैं। ये रहा 10.7 का फिगर। इसी शेप में आपको एक्टिविटी को परफॉर्म करनी है। क्या कहा जा रहा है, आप कोई बॉटल लेंगे, उसकी पेंदी को यहाँ से कट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद काटने के बाद ऐसा हो जाएगा। काटने के बाद आप क्या करेंगे, उसके ऊपर ऐसा ऐसा होल करेंगे यहाँ पे कि कोई भी प्लास्टिक या कांच की नली उसमें चली जाए और बाहर आ जाए आराम से, ठीक है। ये यहाँ पे कहा जा रहा है। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद आप यहाँ पे एक बलून्स लेंगे, उसमें ऐसे नली में उसके उसके जो ट्यूब है, ट्यूब में ऐसे लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे रबर शीट लगाएंगे, ठीक है, बलून और रबर शीट। ओके, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं कि उसमें और क्या कहा जा रहा है। Now cap bottle, seal it, make it air tight to the open base of the bottle. Tie a thin rubber or plastic sheet using a large rubber band. इसमें ये कहा जा रहा है कि आप फिगर के जैसे फिगर के अकॉर्डिंग आप इस एक्टिविटी को परफॉर्म करिए और अब जो है बॉटल को किसी ढक्कन से ढक्कन से लगा दीजिए, बॉटल को किसी ढक्कन से बंद कर दीजिए और उसे इस तरह बंद करिए जिससे उसमें एयर ना इंटर करे, ठीक है। अच्छे से बंद कर दीजिए और उसमें एयर इंटर ना करे। इसके बाद आप उसके जो पे जहाँ पे आप बॉटल को कट किए थे नीचे से, उस पर रबर बैंड लगा दीजिए जिससे कोई भी एयर उसमें इंटर ना करे। ओके, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं आगे क्या दिया हुआ है।
ठीक है, यहाँ पे देखिए वही सब जो सब कुछ यहाँ पे परफॉर्म किया गया है वही सब यहाँ पैरा में कहा जा रहा है। तो आप इसी अकॉर्डिंग आप उसको परफॉर्म करिए, ठीक है, जैसे इसमें फिगर में दिया हुआ है। तो फिगर में क्या दिया हुआ है कि आप बॉटल लीजिए, बॉटल को कट करिए, इसके बाद ऊपर ढक्कन से बंद कर दीजिए किसी ट्यूब से, उसकी उसमें ऐसा छेद करिए जो किसी ट्यूब में वो आ जाए, ओके, ट्यूब उसमें आ जाए और उसमें एयर एंटर ना करे, ओके, ये कहा जा रहा है। इसके बाद आप उस गुब्बारे उसमें, इसके बाद आप क्या करेंगे, उसमें गुब्बारा लगाएँगे, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, उसमें बलून लगाएँगे ट्यूब में, ओके, उसमें ट्यूब में बलून लगाएँगे। इसके बाद आप नीचे के साइड में रबड़ लगाएँगे। आप क्या करेंगे, फेफड़ों में जो, फेफड़ों में मतलब लंग्स में जो भी एक कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको समझने के लिए आप रबर, जो रबड़ आप लगाए हैं नीचे पेंदी में, उसको पकड़िए और नीचे की तरफ खींचिए। तो आप जब नीचे की तरफ रबर को खींचेंगे तो क्या होगा, जब आप नीचे की तरफ रबर को खींचेंगे तो जो उसमें बलून लगा है वो फूलेगा और इसके बाद जब छोड़ेंगे तो वो ऐसे यहाँ पे सिकुड़ जाएगा इस तरह। ये बलून को हमने लंग्स माना है, ओके। इसके बाद आप रबड़ की किसी भी लेयर को आप ऊपर की तरफ धकेलिए और गुब्बारे को जो बलून दिया हुआ उसको देखिए, क्या आपको कुछ उसमें चेंजेस दिखाई देते हैं? हाँ, आपको चेंजेस दिखाई देंगे। आप जब अंदर के साइड उसको धकेलेंगे तो बलून फूल जाएगा, उसको जब एकदम नॉर्मल कर देंगे, उसमें मतलब आप एयर को बाहर साइड निकाल देंगे तो वो लंग्स जो है ऐसे ही जो है वो इसमें से एयर निकल जाएगी और ऐसे ही पिचक जाएगा, ओके। यहीं पे यहाँ पे दिखाया गया है, मतलब तुम्हें आप ये समझ सकते हैं कि ये एक्टिविटी जो है वो इनहेल और एक्सहेल को इंडिकेट करती है। इनहेल मतलब ऑक्सीजन हमने अंदर लिया तो हमारा लंग्स का वॉल्यूम जो है ऐसे इंक्रीज हो गया, और जब हमने एयर बाहर को बाहर एयर को बाहर रिलीज़ कर दिया आउटसाइड सी ओ टू को, तो हमारा जो लंग्स है इस टाइप का हो गया, इस शेप का हो गया, ठीक है। तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। Breathes for better life. Regular traditional breathing exercise pranayam can increase the capacity of the lungs to take in more air. Thus, more oxygen can be supplied to the body cells, resulting in release of more energy. इसमें ये कहा जा रहा है कि आप डेली डेली अपनी बॉडी एक्सरसाइज करेंगे, प्राणायाम करेंगे, तो इससे आपके लंग्स में जो एयर है वो अंदर ले जाने की और भी कैपेसिटी, आपके लंग्स में एयर जाने की और भी कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। इससे हमारे बॉडी के जो सेल्स हैं उसमें ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी, ठीक है, ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी नहीं होगी कभी।
और उसकी, उससे हमें बहुत ढेर सारी एनर्जी मिलेगी। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। इसमें ये कहा जा रहा है कि आप डेली डेली एक्सरसाइज करिए, प्राणायाम करिए, जिससे हमारी हमारी जो लंग्स हैं, लंग्स में एयर जाने की और भी कैपेसिटी इंक्रीज हो जाए, एयर हमारा स्ट्रांग हो जाए और इसमें एयर ढेर सारे जाने लगे। तो इससे क्या होगा, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन ज़्यादा होंगी तो हमारे सेल्स को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी, सेल्स को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलेगी तो हमें एनर्जी एकदम भरपूर मात्रा में मिलेगी। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे देखिए फिगर दिया हुआ है टेन पॉइंट एट करके। तो पहले पहले चलिए हम पढ़ लेते हैं। हमने यहाँ पे पढ़ा टेन पॉइंट फोर का what do we breathe out, हम कैसे ब्रीद आउट करते हैं, मतलब एयर को बाहर रिलीज करते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए स्ट्रॉ दिया हुआ है, लाइम वाटर है। यहाँ पे कोई बच्चा जो है इस एक्टिविटी को कर रहा है। Effect of exhaled air on lime water, इसमें क्या कहा जा रहा है कि वो ये जो बच्चा है वो अपनी एयर को माउथ से एक्सहेल कर रहा है, बाहर रिलीज आउट कर रहा है ये स्ट्रॉ की हेल्प से। और यहाँ पे वो लिया है कि टेस्ट ट्यूब लिया, टेस्ट ट्यूब में वो लाइम वाटर लिया, चूने का पानी लिया है और इसमें स्ट्रॉ लगाकर वो सांस को अंदर छोड़ रहा है, मतलब रिलीज़ कर रहा है, एक्सहेल कर रहा है। तो क्या होता है ऐसा करने पर, तो चलिए हम पढ़ते हैं। The percentage of oxygen and carbon dioxide, oxygen का फार्मूला O2 होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का फार्मूला CO2 होता है। Oxide inhaled and exhaled, oxygen को हम इनहेल करते हैं और CO2 को हम एक्सहेल्ड करते हैं। ठीक है, यहाँ पे लंग्स है, लंग्स को हम, लंग्स में जब हम एयर इनहेल करते हैं, एयर लेते हैं तो वो ट्वेंटी परसेंट ऑफ ऑक्सीजन होता है और जब बाहर निकालते हैं तो वो sixteen point four percent oxygen होता है उसमें। इसके बाद जब हम लंग्स, लंग्स में जब लंग्स से जो वो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो पॉइंट जीरो फोर परसेंट होती है और यहाँ पे carbon dioxide four point four percent होती है जब हम एक्सहेल करते हैं एयर को, तो उसमें सी ओ टू इतने परसेंट होती है। तो इसमें आप नॉर्मली ये समझ सकते हैं कि इनहेल करते हैं जब हम तो उसमें जो है इतने पॉइंट, इतने परसेंट सी ओ टू आती है अंदर और ट्वेंटी वन परसेंट ऑक्सीजन आता है। और जब हम बाहर के साइड सी ओ टू को निकालते हैं, एक्सहेल करते हैं, तो हमें हमारी बॉडी के अंदर इतना ऑक्सीजन रहता है और इतनी कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ रिलीज़ हो जाती है। ठीक है, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। Breathing in other animals.
Animals such as elephant, lions, cows, goats, frogs, lizards, snakes, birds have lungs in the in their chest cavities like human being. Human being की तरह elephant, lion, cow, goat, frog, lizard, snakes, birds में भी लंग्स होती हैं। इनका भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो होता है वो लंग्स होता है, फेफड़ा होता है। ठीक है, तो चलिए हम आगे पढ़ते हैं। How do other organism breathe? Do do they also have lungs like those human being? Let us find out. यहाँ पे कॉकरोच है, कॉकरोच कैसे ब्रीदिंग करता है ये हम पढ़ेंगे। तो चलिए हम पढ़ते हैं। A cockroach, a small opening of side its body, other insect also have similar opening. ठीक है, कॉकरोच में भी एक ओपनिंग होती है सांस लेने के लिए, ब्रीथ करने के लिए। तो चलिए हम पढ़ते हैं उस ओपनिंग को हम क्या कहेंगे, स्पाइरेकल्स कहते हैं। 10.9 फिगर में दिखाया गया है। Insect have network air tube like tubes called trachea. और जो इंसेक्ट्स होते हैं उस उनमें नेटवर्क ऑफ एयर ट्यूब्स, एक ट्यूब्स होती हैं जिसको हम ट्रैकिया कहते हैं फॉर गैसियस एक्सचेंज। और ये ट्रैकिया जो होती हैं वो गैस को एक्सचेंज के लिए होती हैं। गैस एक्सचेंज का मतलब ये हुआ कि O2 को रिलीज, O2 को अंदर इंटर करना और CO2 को बाहर रिलीज करना ही गैसेस एक्सचेंज कहलाता है। Oxygen rich air rushes through spiracles into the tracheal tubes, diffuse into the body tissues and reaches every cells of the body. इसमें ये कहा जा रहा है कि जो बॉडी में हमारी ऑक्सीजन होती हैं वो ऑक्सीजन रिच एयर होती हैं, वो स्पाइरिकल के थ्रू आती हैं अंदर, इसके बाद वो टेस्ट ट्रैकियल ट्यूब्स से अंदर आती हैं और diffuse into the body tissue and reaches the every cells. वो इसमें ये कहा जा रहा है कि जब हमारे अंदर ऑक्सीजन, हमारे अंदर सॉरी, हम इंसेक्ट और कॉकरोच के बारे में पढ़ रहे हैं, तो कॉकरोच या इंसेक्ट में जब ऑक्सीजन रिच एयर आती है तो वो स्पाइरिकल के थ्रू आती है, इसके बाद ट्रैकिया के थ्रू वो पूरी बॉडी सेल्स में ट्रांसपोर्ट हो जाती है, बॉडी सेल्स में ट्रांसपोर्ट हो जाती है, every cells reach of the body. ठीक है, सेल्स में जाती हैं और टिश्यूज़ में चली जाती हैं। क्या चली जाती हैं? ऑक्सीजन। ठीक है। Similarly, carbon dioxide from the cells goes into the tracheal tubes and move out through the spiracles. Similarly, ऐसे भी रिलीज आउट बाहर CO2 को निकालने का भी सेम प्रोसेस होता है। जैसे कि हमने ऑक्सीजन को अंदर एंटर किया, हमने नहीं, इंसेक्ट और कॉकरोच ने, ऐसे ही उसमें इंसेक्ट और कॉकरोच में बाहर निकालने के लिए CO2 का भी यही मैकेनिज्म होता है। कैसे होता है? ट्रैकियल के थ्रू वो बाहर मूव आउट कर देते हैं किसको? कार्बन डाइऑक्साइड को। Okay, the these air tubes trachea are found only in insect and not only other group of the animal.
ट्रैकिया जो होता है वो ट्रैकिया जो होता है, ये ट्यूब्स जो होता है ट्रैकिया, वो केवल इंसेक्ट में पाया जाता है और भी किसी टाइप की एनिमल्स में नहीं पाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए ट्रैकिया दिखाया गया है, ट्रैकियल सिस्टम। ये इंसेक्ट्स है, इंसेक्ट में ट्रैकिया दिखाया गया है। ये जो लाइनिंग है वो सब क्या है, ट्रैकिया।